नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है हमारे YouTube channel Adivira point में। तो दोस्तों, अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ में बेल आइकन को दबा दें ताकि कोई भी लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन आपके लिए सबसे पहले मिल सके। साथ में आपने अभी तक टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन नहीं किया हुआ है तो डिस्क्रिप्शन में इसकी लिंक दी, वहाँ जाकर आप इसको ज्वाइन कर सकते हो। वहाँ पर आपको काफ़ी पीडीएफ और नोट्स फ्री में अवेलेबल हो जाएंगे। तो आज की सबसे बड़ा अपडेट यह है दोस्तों कि जो रेलवे एनटीपीसी का एग्जामिनेशन है काफ़ी समय से चला रहा था, तो उसकी जो है आप आप देख सकते हैं कि आपका जो फॉर्म accept हुआ है या रिजेक्ट हुआ है उसका इन्होंने नोटिस डाल दिया हुआ है। जैसे कि देख सकते हैं ऑफिशियल वेबसाइट है आरआरबी भोपाल भी हम आए हुए हैं, आरआरबी भोपाल की वेबसाइट है। आज इन्होंने सोलह नौ को ये अपडेट दिया हुआ है एनटीपीसी के लिए, नॉन टेक्निकल पावर कैटेगरी के लिए जो है इनका notice number C E N one two thousand nineteen था, उसके लिए यहाँ नोटिस दे दिया है। तो जैसे ही इस पर हम क्लिक करेंगे तो एक हमें नोटिस मिलेगा। तो चलते हैं हम उस नोटिस की तरफ, क्या लिखा हुआ है उसमें। तो देख सकते हैं दोस्तों, ये जो नोटिस है ऑफिशियल नोटिस है आरआरबी की वेबसाइट पर, ये आपको मिल जाएगा। तो ये एनटीपीसी के लिए है। यहाँ पर इन्होंने लिखा हुआ है रेलवे रिक्रूटमेंट बोर्ड ने कि जो ये था, जो कि जो सी ई एन नंबर 2019 था, अट्ठाईस दो दो हज़ार को जो इशू हुआ था इसका एप्लीकेशन फॉर्म वो दिया हुआ है एनटीपीसी। यहाँ पर लिखा हुआ है कि आप स्टूडेंट जो कि हैं, application has been completed and candidate can view the status of their application under provisionally eligible और रिजेक्टेड। मतलब आपका फॉर्म accept हुआ है या फिर आपका फॉर्म रिजेक्ट हुआ है, तो वो जाके आप यहाँ से आप चेक कर सकते हैं। और नंबर दूसरे पर क्या लिखा हुआ है कि S M S and email will be sent candidate registered mobile number and email I D provided in his application form. मतलब जब आपने एप्लीकेशन फॉर्म भरा था तो आपने वहाँ मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी रजिस्टर्ड करा था, वो जो भेजा है उस पर मिलेगा। लेकिन किसको मिलेगा? Who application is rejected, जिनका एप्लीकेशन रिजेक्ट हुआ है केवल उन्हीं कैंडिडेट के लिए मेल जाएगा या फिर उनके मोबाइल नंबर पर एक मैसेज आएगा, केवल उन्हीं कैंडिडेट के लिए जिनका रिजेक्ट हुआ है। अब कोई भी जो रीजन होगा वो रीजन आपको बताया जाएगा। यहाँ लिखा है along with reason for rejection, मतलब कि क्या है, आपकी फोटो मिस्टेक रही या आप डेटा ओवरएज हो गया या कुछ भी जो भी रिजेक्शन रहा होगा वो आपको बताया जाएगा। और यदि यदि किसी का हो भी जाता तो कोई समस्या नहीं है, हम चाहते कि सभी का accept हो फॉर्म। और उसकी जो लिंक है यहाँ पर थर्ड नंबर में लिखा हुआ है status of application can be viewed entering application registered number and date of birth. मतलब जैसे ही इसकी लिंक खुलेगी तो आप अपना एप्लीकेशन नंबर जो फॉर्म भरते वक्त आपको मिला था उसमें आप डेट ऑफ बर्थ डालेंगे तो लिंक जो है 21 सितंबर से चालू हो जाएगी और 30 सितंबर तक चालू रहेगी। तो ये दो आप ध्यान रखें, ये डेट 21 तारीख से जो है 30 तारीख तक के बीच में ये डेट रहेगी। उस बीच में आप ज़रूर चेक कर लें, क्योंकि फिर इसके बाद 30 तारीख के बाद लिंक आपको फिर मिलेगी नहीं, तो फिर आप चेक नहीं कर पाएंगे कि रिजेक्ट हुआ है या फिर accept हुआ है।
R R B regret inability to enter, ये काम की जानकारी आपकी खास नहीं है, बाकी कुछ नहीं है इसमें, इतनी ही जानकारी थी सारी कि आपका 21 तारीख से देख लेना आप लोग एनटीपीसी का जो है, इसमें ग्रुप डी नहीं एनटीपीसी का जो है ये आपको मिल जाएगा। तो आपका फॉर्म accept हुआ है, रिजेक्ट हुआ है, तो इसकी लिंक 21 तारीख को हो जाएगी। वीडियो अच्छी लगी है तो दोस्तों को शेयर ज़रूर कर दें, साथ में चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें, साथ में बेल आइकन को बटन को भी प्रेस कर दें। तो ये अच्छी खुशखबरी है क्योंकि एक स्टेप और आगे बढ़ा है। पहले आरआरबी ने डेट नहीं दी थी तो डेट दे दी थी उसने, पंद्रह दिसंबर से एग्जाम होंगे। अब उसमें उसने एक नेक्स्ट कदम भी लिया है कि आपका फॉर्म accept होगा कि या रिजेक्ट होगा। तो ये जानकारी काफ़ी अच्छी है, सभी सकारात्मक कदम है ये। तो चैनल के साथ जुड़े रहें, तब तक के लिए अलविदा। नए अपडेट के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। धन्यवाद, जय हिंद।